अगर आज आप अपनी घर से वाहन पर निकल रही हैं और हैलमेट लगाना भूल गए हैं तो आपकी जेब पर बड़ा फटका लग सकता है क्यूंकि ट्राफिक डीजी के आदेश की बाद जोतपूर में बिना हैलमेट सड़क पर वाहन चलाने वालों के खिलाब बड़ा अभ् सान सुबा नो बज़े से शुरू किया शुहर के मुखे चराहों पर भी ट्राफिक प्लीस खठी है जो बिना हैलमेट वाहन चलाने वालों के खिलाब चालान्द काट रही है वाहन चलाब ट्राफिक प्लीस वालों को देख भागते हुए नजर आ रहें पुलिस वाहन की ड् दूपईया वाहन चाल को सवारू की मृतियों में कमी लाने के लिए सुबा छे बजे से शाम छे बजे तक बिना हेलमेट दूपईया वाहन चलाने वालों के लिए एक दिवसिये सगन अभ्यान चुला कर कारवाई की जाए और इस कारवाई की सूठना 14 मईं सुबाहत 10 बजे जोदपूर से अभिशेक सेंकिर दूपईया वाहन चला जा रहा है बिना हैलमेट की बजे की बीच में है अलाकि इस अभ्यान की अवेर्नेस सब जल्या करवा दी थी कोई गोपनी अभ्यान नहीं था या अचानक नहीं किया अवेर्नेस के बाद में की सर्कॉलेशन सब चीजों का करने के बहुचुत भी बहुत हरे लोग बिना हैलमेट के जो फाई जा रहे हैं उनके बुरुट कारवई कर रहे हैं और अब तक करीब दो डाइसों कारवई छेले दू गंडे में जोपूर ड्रमी पूलिस ने पेट सब्सक्राइब कर रहे हैं अभी बिना हैलमेट पेना दूसरे ने नहीं पेना तो इस तरह के कई लोग हैं और कुछ माना भी बनाते हैं तो उन सब के बाउंचों के बुरुट कारवई की जाते हैं यह अभियान तो आज साम तक है और वैसे रोज ही कारवई करते रहते हैं अभियान में विशेश रूप से इस पे ध्यान दिया जाके पूरी रास्तान की ट्राफिक पुलिस रास्तान की ठाना पुलिस सब मिलके कारवई कर रहे हैं ताकि लोगों में जागरती बने उत्यसी है बहुत ज्यादा चालान करने का नहीं है उत्यसी है कि लोग हैलमेट प पहने के कारण दुर्गटनाओं में ओने वाली मोतों में कमी लाने के लिए विशेश अभ्यान चदाया गया है। चलने वाले वाहनों को जवारियों को पर चलान करने हैं। अभी तक तरे 500 जलान जोद्पर कमिशनरेट कर चुका है।